पत जड़्याते ही रहते हैं मदूपन फिर भी खिलते हैं समझोता गमों से कर ले गॉंडा की कैसरगंद सीट से भाजबा के सांसत और भारती कुष्टी संग के पूर्फ अध्यक्ष ब्रिश भूशन शनर सिंग ने एक बार फिर से पहलवानों पंचुटकी लेते हुए हमला बोला है सांसत ने इशारो इशारो में कहा कि साथ महीने पहले एक पहाड तूट पड़ा था मेरे उपर समझने वाले समझ गए मीडिया वाले ज्यादा ही समझ गए होंगे एक कविता पढ़ते हुए सांसत ने कहा साथ महीने पहले देख लो आज देख लो, दुनिया बदल गई है बदली की नहीं बदली उन्होंने कविता गाते हुए कहा साथ महीना पहले एक पहाड टूटा था मेरे उपर मेरे उपर समझने वाले समझ गए होंगे सच है विपत्ती जब आती है कायर को ही दहलाती है सूर्मा नहीं विशलित होते पल एक नहीं थी रचकोते संकट का चरण न कहते हैं साथ महीना पहले एक पहाड टूट पड़ा था मेरे उपर समझने वाले समझ गए मीडिया वाले ज़्यादा समझ गए है हमने कहा सच है विपत्त जब आती है कायर को ही दहलाती है सूर्मा नहीं बिचलित होते पले नहीं थी रचकोते संकट का चरण गहते हैं जो आप पड़ता सक सच है साथ महीना पहले देख लो आज देख लो दुनिया बदल गए दुनिया बदल गए बदली की नहीं बदली दन्य महोबा के पानी है जाके बगडी बाग भी आए भाजपा सांसर बेलसर विकास खंड में जगदंबा शरण सिंग महाविद्याले में आयोजित एक प्रतिबा समान समारों बच्चों को संबोधित कर रहे थी जहां उन्होंने एक बार फिर से पहलवानों के आरोपों पर चुटकी लेते हुए प्रहार किया प्रिज भूशन शरण सिंग ने रश्मिर अथी की कविता पढ़ते हुए कहा भाग ये न सब दिन सोता है देखो आगे क्या होता है इसके लावा कैसर गंज सांसर ने कविता काकर पहलवानों पर निशाना साथा और होने गाया समझोता गमों से कर लेते हैं बताते चलें कि इसी साल 18 जनवरी को जंतर मंतर पर विनेश वोगाट साक्षी मलिक के सार बजरंग पूनिया ने धरना शुरू किया था आरोप लगाया था कि WFI के ततकालीन अध्यक्ष ब्रिज भूशन सिंग ने पहला पहलवानों का यौन शोशन किया है पहलवानों के धरना की बीच 28 अपरेल को पहलवानों की याचिका की सुनवाई में सुप्रीम कोट के आदेश पर दिल्ली पुलिस ने ब्रिज भूशन पर छेर चार्ट और पॉक्सो एक्ट में दो F.I.R. दर्ज की थी हालकि बाद में नावालिक पहलवान की तरफ से लगाए गए आरोप वापस लिरी गए थे जिसके बाद उन्हें पॉक्सो केस पर रहत मिल गई है लेकिन महिला पहलवानों के आरोपों के लेकर केस चल रहा है